namskar dosto, ramkailash दोस्तों, pratapgarh fitness में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा हमारे जो है दांत में payariya क्यों लग जाता है, payariya लगने का कारण क्या है। payariya दोस्तों मुंह से दुर्गंध आती है, खराब बास आती है, इसे हम payariya कहते हैं। इसका कारण क्या होता है और इसका उपाय क्या है, तो दोस्तों सब कुछ इस वीडियो में बताने वाले। वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक कर दें, ऐसा वीडियो देखना पसंद करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करें। मन में कोई सवाल सुझाव है तो कमेंट जरूर करें। अगर हम बात करते हैं दोस्तों payariya लगने के कारण के, तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे payariya लगता क्यों है। हमें दोस्तों ये पता होना चाहिए कि payariya का लगने के कारण क्या होते हैं, क्या गलतियां हम करते हैं जिसके कारण जो है हमारे जो है दांत में payariya लग जाता है। पहले अगर हम कारण की बात करते हैं तो जैसे दोस्तों आप मीठा खाते हैं, गुड़ खाते हैं, मिठाई खाते हैं, कुछ भी चीजें खाते हैं, खाने के बाद दोस्तों ऐसा होता है कि दिन हो या शाम के समय हो या रात हो, आप जैसे सुबह में खाए और खाने के बाद लेट गए, मुंह को नहीं धुला, तो वो payariya लग सकता है। शाम के समय लोगों को ऐसा देखने को मिलता है, लोग गुड़ खाते हैं, गुड़ खाने के बाद क्या है, सो गए, मुंह को नहीं साफ किए, उस समय भी आप ऐसे लगातार खाते हैं तभी दोस्तों क्या है कि आपके दांत में payariya लग सकता है। अगर हम दूसरे कारण की बात करते हैं, दूसरा कारण आता है दोस्तों कि जो तंबाकू खाते हैं, खैनी जिसे बोला जाता है, खैनी खाने से payariya लगेगा। कारण क्या है, खैनी दोस्तों जब खाते हैं तो दबाते हैं, कहीं यहाँ कहीं यहाँ कहीं यहाँ, ऐसे ऐसे दबा लिया जाता है। जब उसको जहां दबाते हैं वहां का मसूड़े जो है कटने लगते हैं। तो लगातार जब हम तंबाकू खाते हैं तो मसूड़े वहां कट जाते हैं। मसूड़े कट जाने की वजह से वहां पर घाव हल्का हो जाता है। फिर क्या है, जब हम कोई खाना खाते हैं, कोई भी चीज वस्तु खाते हैं, दाल चावल रोटी कुछ भी खाते हैं, यहाँ पर धीरे धीरे वो जमने लगता है। जो भी हम खाते हैं यहाँ पर जो जहाँ कट जाएगा, घाव बन जाएगा, मसूड़े छिल जाएंगे। जैसे देखते होंगे दोस्तों जो भी तंबाकू खा रहे हैं उनके कहीं यहाँ पे किनारे यहाँ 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 ऐसे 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 नहीं होता, बहुत खराब दिखाई देता, वो मसूड़े कट जाते हैं तो वहां पर जो खाते हैं वहां पर चिपकने लगता है। तब क्या है कि वही कुछ दिन बाद वो बास मारने लगता है, दुर्गंध आने लगती है। तो ये भी दोस्तों दुर्गंध का कारण बन जाता है, इससे ही payariya लग जाता है। तीसरे अगर हम कारण की बात करते हैं, तीसरा कारण आता है दांत की सफाई ना करना, जीभ की सफाई ना करना। ऐसा कुछ लोग का एक गलत फहमी रहती है कि हम अपने दांत को खूब बढ़िया से साफ करेंगे दुर्गंध नहीं आएगा, तो दुर्गंध दोस्तों जीभ से भी आएगा। तो इसके लिए क्या है, अगर दांत की आप सफाई नहीं कर रहे हैं, कभी ब्रश कर रहे हैं कभी नहीं कर रहे हैं, या कभी जल्दी में करके फेंक दिए, तो आपको अच्छी तरह से समय दे करके दांत को और जीभ को साफ करना है। दांत की सफाई नहीं करेंगे अच्छी तरह से तो भी payariya लग जाएगा। अगर दोस्तों payariya लग भी गई है तो उसके लिए सबसे पहले आपको जरूरी है दांत की सफाई। जहां पर भी आपको payariya दिख रहा है वहां पर आपको दांत की सफाई, अच्छे जो है कोलगेट ले सकते हैं, अच्छे जो है एक मंजन ले सकते हैं, जिससे वहां पर घिसने से क्या है कि जो भी कीटाणु होंगे, जो भी दिक्कत होगी वो खत्म हो जाएगा। तंबाकू खा रहे हैं तो बिल्कुल बंद कर देना है। अगर हम बात करते हैं दुर्गंध आ ही रहा है दोस्तों, payariya लग रहा है, तो payariya के भी कई ऐसे जो है उपाय हैं देसी, जैसे कि दोस्तों सफेद नमक और सरसों का तेल लेकर के अपने दांत पे और जीभ है ना, जीभ को निकाल करके जीभ पर ऐसे घिसना है, तो वहां से भी अगर दुर्गंध आ रही है तो जीभ भी बढ़िया से साफ होगी और जो दांत के है दांत पर भी ऐसे घिसना है। और आपको मार्केट से अच्छे कंपनी का कोई कोलगेट लेना है या अच्छे कंपनी का मंजन लेना है, उससे दांतन से दांतन से घिस के रगड़ना है ताकि साफ हो जाए। अगर बरस से घिसेंगे ना मसूड़े और छिल जाएंगे, पूरे सांस हो जाएंगे और बेकार हो जाएगा, दांत भी गिर जाएंगे टूट कर। तो ये सब चक्कर में बरस बहुत नहीं करना है, आप भी करना है तो दांतन नीम की कीजिए, बहुत बढ़िया रहता है। नीम के दांतन करने से पायरिया नहीं लगेगा, बहुत उसमें एंटीबायोटिक यानी गुण पाए जाते हैं। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। Thank दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।